अब इसमें आगे एक सूत्र है वो बहुत महत्व का है। बागवट्टी जी कहते हैं मठा या छाच कप पीना, दूद कप पीना, रस कप पीना। तो उसके लिए उन्होंने बहुत इस्पष्ट और बहुत जोर देकर ये कहा है कि मठा हमेशा दुपहर के भोजन के बाद ही पीना। जूस हमेशा सुबह के भोजन के बाद ही पीना। सुबह का भोजन माने नाश्ता। बागवट्टी जी ने नाश्ता शब्द कहीं नहीं इस्तेमाल किया है। सुबह का भोजन। आप उसको नाश्ता कैसे है। तो सुबह के भोजन के बाद जूस, दुपहर के भोजन के बा या मठ्ठा पी लिया, वो कहते हैं ये उल्टा क्रम आप मत करना, क्यों नहीं करना, तो आगे वो एक्स्प्लेनेशन देते हैं, वो ये है, बहुत महत्तुका, कि हमारे शरीर को मठ्ठे का पाचन होने के लिए जो रस की जरूरत होती है, रस माने एंजाइम, जो एंजाइम य सूरियास्त के बाद ही होते हैं, या सूरियास्त के समय ही उनकी उत्पत्य शुरू होती है, और जो रस और एंजाइम की जरूरत जूस पचाने के लिए है, वो सुबह ही होते हैं, इसलिए आप नियम बना लो, ब्रेक फास्ट में जूस, लंच में मठ्ठा, चाच और डिनर में दूद, बच्चों को भी यही नियम, बड़ों को भी यही नियम, अब आप कहेंगे हमारे बच्चे तो स्कूल जाते हैं, दूद पी कर जाते हैं, तो बदल दो, जूस पी कर भेजो, या पिला कर भेजो, और आप कहेंगे जी पीएंगे नहीं, आप जैसी आदट डाले कि बच्चे वैसे ही होने वाले हैं, क्योंकि बच्चे अपने से कुछ नहीं सीखते, वो आपका सिखाया हुआ है सारा कुछ, तो अब तक आपने बच्चों को दूद पीने की आदर डाली है, आज से माफी मांगलो के गलती हो गई हमसे, अब हम आपको चाहते हैं कि आप जू स्पीना, दुपहर के बोजन के बाद मठा, रात के बोजन के बाद दूद, ये सूत्र है, अभी इसके आगे का सूत्र, बागबट जी कहते हैं कि आप खाने की डिल घंटे के बाद पानी पियें, क्योंकि जठर के अगनी के प्रभाव में खाना डिल घंटे तक रहता है, त तो पानी कैसे पियें? कैसे पियें पानी? तो हमारे याँ पानी पिने के बहुत तरीके हैं, लोटा मुझ से लगाया, गट-गट-गट-गट उतार लिया, गिलास मुझ से लगाया, गट-गट-गट-गट उतार लिया, क्या ये तरीका? तो बागबट जी कहते हैं, ये तर चुष्किया ले लेकर पीए। घूट भरबर के पानी पीए। सिप ले लेकर पानी पीए। ऐसा पानी पीने का नियाब। जैसे आप गरम दूद पीते हैं ना बागवट जी बिल्कुल उसके समकशरक्श रकते हैं। कि गरम दूद आप जैसे पीते हैं, एक-एक सिप या चुसकी लेकर घूट बरके ऐसे ही पानी पीएं. अब ये क्यों? ये समझ ले. आप एक साथ पूरा पानी उतारें गले के नीचे और एक-एक घूट पानी उतारें गले के नीचे, दोनों में जमीन आस्मान का अंतर है. क्या अंतर है? मैं आपको एक महत्तु की बात समझाना चाहता हूँ, ये जीवन भर याद रहे तो बहुत अच्छा. हमारे पेट में बोजन को पचाने के लिए अगनी होती है, और इस अगनी को तिव्र करने के लिए अमल होता है, अमल, एसिड. आप जानते हैं, पेट में अमल बनता है, प्राकरतिक रूप से बनता है, अब पेट में तो अमल बनता है, और भगवान ने ऐसी व्यवस्था की है, कि पेट में अमल दिया है, और मू में चार बनता है, जिसको लार कहते हैं, लार, सलाइवा, सैलिवा, लार, लालारस, लोड़ा भी अगर विग्यान जानते हैं तो आप जानते हैं कि छार और अमल को मिलाओ तो हो जाता है नीट्रल अमल और छार आपस में मिलें तो नीट्रल होता है माने सामन्य चीज बनती है जिसको हम लोग कहते हैं लवण एक लवण होता है नमक वो अलग है केमिस्ट्री की लवण की बात कर रहा हूं तो अमल और छार आपस में मिलते रहें तो नीट्रल होते हैं अमल का मतलब है जिसका पी एच साथ से कम है और छार का मतलब है जिसका पी एच साथ के आगे है और नीट्रल का मतलब जिसका पी एच साथ है ये जो पानी है ना पानी ये ना अमल है ना छार है यह नूट्रल है तो बागवट्टी जी कहते हैं कि पेट आपका अकसर पानी के जैसा रहे तो बढ़िया और जिनका पेट पानी के जैसा मनें पेट की अमलता ना बढ़े और पेट का छारपन भी ना बढ़े पीएच साथ के आसपास रहे तो बागवट्टी जी कहते हैं ऐसे व्यक्ति को सौ से ज्यादा वर्ष जीने की पूरी गारंटी है बिना एक भी दवा खाए और बिना चिकित सक के पास जाए अब आपके पेट में अमल बन रहा है मूँ में लार बन रही है अगर पानी आप गूट गूट पीते हैं तो ये पानी के साथ लार मिलके अंदर जाती है और पानी एक साथ गड़ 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 पीते हैं तो कम लार पानी के साथ मिलकर जाएगी ये लार बन रही है अंदर जाने के लिए बाहर निकालने के लिए नहीं क्योंकि अंदर पेट के अमलुको शान्त रखना है इसके लिए छार है तो वो ये कहते हैं कि गूट-गूट पिया पानी अगर सिप-सिप करके आपने पानी पिया तो जादा लार अंदर जाएगी तो अमल को शान्त करने में मदद आएगी इसलिए आपका पेट नीट्रल रहेगा और आपकी जिंदगी बिना किसी दवा और रोक के आराम से सौ डिड़ सौ साल हो जाएगी इसलिए पानी घूट घूट भरके पिये और एक साथ गटगट पानी पियेंगे तो लार पानी के साथ मिल नहीं पाएगी तो अंतिम रूप में जब वो पहुँचेगा पानी तो खाली पानी होगा और वो उतना नीट्रलाइज नहीं कर पाएगा पेट को उस तरह से सामान निवस्था में नहीं लापाएगा हाला कि पानी भी अमल को कम करता है बहुत ही महत्व की बात है ये सबाब के लिए वो ये कहते हैं कि जो व्यक्ति सिप सिप करके पानी पीएं वो देखें जानवर कैसे पीते है चुडिया कैसे पानी पीते है चीडिया एक drop उठाती है आप ध्यान देना चुड़िया एक drop उठाएगी फिर उसको ऐसे ऐसे मूह में चलाएगी फिर पिएगी फिर दूसरी drop उठाएगी फिर ऐसे ऐसे चलाएगी फिर पिएगी ऐसी कुत्ता है पानी को चाट चाट के पिएगा, शेर पानी को चाट चाट के पिएगा, जाधातर जानवर पानी को ऐसे ही पीते हैं, वो जानवर हमसे जादा स्वस्थ हैं, किसी को डाइबिटीज नहीं है, कोई ओवर्वेट नहीं है, हाँ, किसी को डाइबिटीज नहीं, क कोई औवरवेट नहीं, किसी को जॉइंट स्पेन नहीं, किसी को कुछ नहीं, क्योंकि वो पानी पीने का नियम जानते हैं, बागवट के पक्के चेले हैं, यह सब जानोगा है, बिना बोले और बिना कहे तो आप भी हो जाएए बागवट जी कहते हैं कि पानी थोड़ा लीजिए जैसे चुड़िया पीती है उसको मुह में चुड़िया ऐसे ऐसे करती है न गुमाती है तो आप भी पानी को थोड़ा गुमाईए फिर पी जाएए थोड़ा पानी कोई रोग आने की संभावना नहीं मैंने आपके सारे रोगों की एक दवा तो मैंने ये एक्सपरिमेंट शुरू किया ये मैंने पढ़ा था छे साल पहले बागबट जी को मैंने छे साल पहले पढ़ना शुरू किया तीन साल पढ़ने में लग गया और तीन साल समझने में लग गया तो छे साल पहले मैंने यो सूत्र पढ़ा था मैंने का यार कुछ लोग है जो बीमार हैं बहुत मैंने का तुम करके देख लो भागबट कह रहे हैं गलत तो रिजल्ट आने वाला नहीं तो आपको सुनकर हैरानी होगी हमारे जो दोस्त हैं सहयोगी हैं जिनका वजन बहुत जादा था उन्होंने पानी सिपसिप करके पीना शुरू कर दिया और भोजन के डेड़ घंटे के बाद पानी पीना शुरू ये दो सूत्रों का ही परिनाम है कि सब के वजन पहले से आधे हो गए एक तो मेरा दोस्त है जिसको मैं कभी आपके सामने खड़ा कर सकता हूँ 140 किलो का था वो और एक सवा साल हो गया लगबग अभी डेड़ साल है अब 70 किलो का है बिना कोई दवा खाए बिना भोजन में कोई बदला हो कि सिर्फ पाने पीने का तरीका बदला